दोस्तों नमस्कार, मैं सुशील पटेल। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोगों का जो लेबर पेमेंट रिजेक्ट हो जाता है उसकी रिजेक्ट वाली लिस्ट आप कैसे देखें। दूसरा यह बताऊंगा कि यदि आपका नाम रिजेक्ट वाली लिस्ट में है तो उसका क्या कारण हो सकता है कि आपका पेमेंट रिजेक्ट हुआ है। देखिए, जैसा आप स्क्रीन में देख रहे हैं, पेमेंट रिजेक्ट होने के तकरीबन 34 कारण होते हैं। इसके बारे में विस्तार से मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। दूसरा यह बताऊंगा कि आप क्या प्रयास करें कि आपका लेबर पेमेंट पुनः आपको प्राप्त हो सके। और तीसरा यह है कि मनरेगा पोर्टल में ये आप कैसे देखें कि आपका रिजेक्ट हुआ पेमेंट आपको वापस कब मिलेगा। देखिए, मनरेगा पोर्टल पे यह रिपोर्ट डेली अपडेट होती रहती है कि आप लोगों का रिजेक्ट हुआ पेमेंट पुनः आप लोग को कब तक वापस मिलेगा और वर्तमान में यह वापस मिलने की प्रोसेस किस स्टेज पर है। यह वीडियो आप लोगों के लिए इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि जब से EFMS payment start हुआ है तब से लेबर पेमेंट को लेकर समस्याएं बढ़ी हैं। हालांकि इसके माध्यम से ट्रांसपेरेंसी जरूर क्रिएट हुई है, परंतु बेचारा मजदूर आज पहले की व्यवस्था की तुलना में ज्यादा परेशान है। आप यह लेटेस्ट रिजेक्ट हुए लेबर पेमेंट के अपडेट देखिए। वित्तीय वर्ष 2021-22 में तकरीबन यह आंकड़ा 825 करोड़ का था, जिसे पुनः FTO जारी करने के बाद भी तकरीबन 296 करोड़ रुपए की पेंडेंसी बाकी है। इस वीडियो में आगे जब मैं इस प्रोसेस के बारे में बताऊंगा तो आप पिछले वित्तीय वर्षों का भी आंकड़ा देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप वर्ष 13-14 में देखिए, उस समय की तकरीबन 398 करोड़ रुपए की रिजेक्टेड पेमेंट की पेंडेंसी बाकी है। यह वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा क्योंकि इस वीडियो में मैंने दो वीडियो को और शामिल किया है। यदि आप यह रिजेक्शन वाली प्रोसेस को प्रॉपर तरीके से समझना चाहते हैं तो प्लीज आप वीडियो को स्किप ना करें और पूरा देखें। और यदि आपको ऐसा लगता है कि यह वीडियो आप लोगों के लिए किसी मायने में हेल्पफुल है तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ इस बेल आइकन के बटन को जरूर दबा दें। और जब यह बेल आइकन के बटन को आप दबाते हैं तो देखिए इस प्रकार एक ऑल का भी बटन आता है, प्लीज आप इसे भी प्रेस कर दें। और वीडियो देखते समय आपके मन में यदि किसी प्रकार के प्रश्न हो तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें, इससे मुझे आपकी समस्याओं को वीडियो के माध्यम से सुलझाने में सहायता मिलती है। तो चलिए हम डेमो वीडियो प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले आप गूगल पे सर्च करें nrega.nic.in। अब इस वेबसाइट में अंदर जाने के लिए सबसे ऊपर दिख रही लिंक पर क्लिक करें। आप इस ऐड को कट कर दीजिए। तत्पश्चात साइट मैप पे क्लिक करके यहाँ पर रिपोर्ट फॉर MIS पर अगेन क्लिक करें। कैप्चा कोड की एंट्री के लिए मैं 48 - 24 24 लिखकर वेरीफाई कोड पे क्लिक करता हूँ। फाइनेंशियल ईयर में 21-22 सिलेक्ट कर लेता हूँ और इस डेमो वीडियो के लिए झारखंड स्टेट को सिलेक्ट करता हूँ। अब जो विंडो हमारे सामने ओपन होती है उसमें हमें R8 EFMS report में अंदर जाकर FTO के 5वें नंबर वाले सब फोल्डर पर जहां पर लिखा हुआ है रिजेक्टेड वाइज ट्रांजेक्शन रिकॉन्सिलेशन, इसे आप सिलेक्ट करें। अब जो विंडो हमारे सामने ओपन होती है उसमें यदि आप चाहें तो डेट वाइज भी रिजेक्ट लिस्ट को देख सकते हैं। फिलहाल इस डेमो वीडियो के लिए मैं पूरे वित्तीय वर्ष की लिस्ट देखने के लिए गढ़वा जिले को सिलेक्ट करता हूं, क्योंकि इसी जिले में तकरीबन 119 करोड़ रुपए के रिजेक्टेड पेमेंट है। तत्पश्चात इस जिले के विष्णुपुरा ब्लॉक को मैं सिलेक्ट करता हूं, क्योंकि यहां पर पुनः FTO जारी करने के बाद भी सबसे ज्यादा तकरीबन 19 केसेस दिख रहे हैं। तो मैं इस हाइपर लिंक नंबर पर क्लिक करता हूं। क्लिक करने के पश्चात उन पूरे 19 लोगों का नाम हमें दिखने लगता है। देखिए, इसके लिए आपको रेफरेंस कोड याद रखना होगा। यह रेफरेंस कोड को जरूर अपने पास लिख कर रख लें। आगे वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसकी क्या उपयोगिता रहती है। देखिए, इसमें जो पेमेंट रिजेक्ट होने का सबसे ज्यादा कॉमन कारण है वह है नो सच अमाउंट, अर्थात आपका अकाउंट सही नहीं है। यहाँ पर मैं एक बात और आपको बताना चाहता हूँ कि जॉब कार्ड होल्डर्स का दो प्रकार से अकाउंट फ्रीज होता है। पहला डायरेक्ट मनरेगा पोर्टल पर और दूसरा आधार कार्ड के माध्यम से। जो पुराना पेमेंट हुआ करता था, जिसे हम अकाउंट बेस्ड पेमेंट कहते थे, उसमें तो किसी प्रकार की समस्या नहीं आती थी, परंतु अब जो आधार बेस्ड पेमेंट होने लगे हैं उसमें यह समस्या ज्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि इसमें ऑलरेडी मनरेगा पोर्टल पर वही अकाउंट फ्रीज हो जाता है जो उसके आधार कार्ड में फ्रीज किया हुआ रहता है। इसमें सुधार के लिए आपको ब्लॉक लेवल पर जाकर मनरेगा पोर्टल और आधार के अनुसार सही अकाउंट फ्रीज कराना होगा। इसमें देखिए 2-3 कारण और भी दिख रहे हैं, account close, Aadhaar no deceased. देखिए, इस प्रकार के कुल 34 कारण रहते हैं। कई जगह आपको रिजेक्टेड के कारण में R11 display होता है। इसका मतलब यह रहता है कि आपका बैंक या अकाउंट प्रॉपर तरीके से मनरेगा पोर्टल से लिंकअप नहीं है। देखिए, जो 34 कारण रहते हैं जो मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताया था, उन सभी कारणों को आप विस्तार से जानने के लिए प्लीज आप इस मेरे चैनल पे आकर इस वीडियो को फॉलो करें। यदि इस वीडियो में मैं पूरे 34 कारणों के बारे में बताऊंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। देखिए, यह तो आप लोगों का प्रयास हो गया कि आप पेमेंट कैसे वापस प्राप्त करें, परंतु शासन स्तर पर भी इस रिजेक्टेड पेमेंट को लेकर काफी कार्रवाइयां होती हैं। शासन इस मामले में काफी सख्त रहता है और इस बात को लेकर हमारे जैसे अधिकारी और कर्मचारियों की <laughs> तबीयत से खिंचाई होती रहती है, क्योंकि यह रिजेक्टेड पेमेंट वर्ष 13-14 से चला आ रहा है। देखिए, जो पेमेंट रिजेक्ट हो जाता है उसका पुनः FTO बनाया जाता है। इसकी जानकारी आपको FTO tracking से मिल जाती है। इसे देखने की प्रोसेस के बारे में मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा, फिलहाल अभी आप इसे समझ लें। देखिए, जो FTO rejection के पश्चात पुनः जारी नहीं हो पाते उसमें हमेशा यह लाल रंग से ही डिस्प्ले होता है, और यदि रिजेक्ट हुआ FTO पुनः बनने के प्रोसेस में रहता है तो इसमें हमें पीले रंग से यह डिस्प्ले होता है और यहाँ पर लिखा हुआ आता है येट टू बी प्रोसेस। और यदि हमारा FTO पुनः बन जाता है तो यह हरे रंग से डिस्प्ले होने लगता है। देखिए, इसके लिए आपको रेफरेंस कोड याद रखना होगा। आप इस मेरे चैनल पर आकर इस वीडियो को देखिए, इससे आप रेफरेंस कोड पे क्लिक करके इस प्रोसेस को समझ सकते हैं। और यदि यहाँ पर भी आपको समझ में नहीं आता तो मेरे नेक्स्ट वीडियो में मैंने वेज लिस्ट और FTO के माध्यम से सर्च ऑप्शन पे जाकर इसे देखना सिखाया है। ठीक है दोस्तों, अब मैं वीडियो यहीं समाप्त करना चाहूंगा। इसके साथ यदि आप चाहें तो मनरेगा अपडेट के लिए मेरे फेसबुक ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसका नाम है nrega creations. इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। ठीक है दोस्तों, नमस्कार।